एनाई को दिये इंटर्व्यू में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने कहा था कि किसी को डरने घबराने की जरुवत नहीं है, सब लोग जुरक्षित हैं, अगर तीसरी बार मोदी जी की सरकार बनती है, तो उनसे किसी ने पूछा, क्योंकि आप लोग तो पूछते नहीं है, आप उनसे पूछते नहीं है, आपको उनसे पूछना चाहिए था, कि उनके जो नेता है, हर जगे जाके ये क्यों कह रहे हैं, कि सम्विधान को बदलने वाले हैं, सुन्ये, कि आप उनसे पूछिए ना, कि सम्विधान को बदलने वाली बात उनी के नेता क्यों कर रहे हैं, ये बात उभरी कहां से और इस बात का मतलब क्या है अगर किसी को डरना नहीं चाहिए तो इसका मतलब क्या है क्योंकि जब सम्विधान बदलेंगे तो आरक्षन को क्या होगा जब समिधान बज लेंगे तो यह जो अधिकार है जो सबका है इस देश में की चाहे प्रदान मंत्री हो चाहे छोटे से छोटा किसान हो उसका वोट का अधिकार है इसका क्या होगा तो इसका जवाब देना यह कहना काफी नहीं है कि ड़िये मत हम तो वैसे भी नहीं डरते हैं अब तो तो ते पर दो